नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Prajapati Vikas, pharmacist and drug consultant. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे शराब पीने के बाद ये पांच दवाइयाँ आपको नहीं खानी है। अगर कोई व्यक्ति शराब पी लेता है, ड्रिंक कर लेता है, तो उस व्यक्ति को पांच दवाइयाँ नहीं खानी है, वरना उसकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है, जानलेवा साबित हो सकता है। तो ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों, रियल लाइफ से जुड़ी हुई प्रॉब्लम है। आप सभी ने अपनी लाइफ में देखा ही होगा, आस पड़ोस में, फैमिली में, जब भी कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति जो है शराब पी लेता है और उसको हॉस्पिटलाइज भी किया जाता है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि शराब पीने के बाद कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं जो नहीं खानी चाहिए। ये जो वीडियो है दोस्तों, आपको अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली में सभी को शेयर करना है, ताकि उन लोगों को भी पता चले कि शराब पीने के बाद कौन-कौन सी दवाइयाँ जो है नहीं खानी है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखेगा, बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। तो चलिए बात करते हैं ऐसी कौन-कौन सी दवाइयाँ हैं जो ड्रिंकिंग करने के बाद या शराब पीने के बाद नहीं खानी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं, आप समझिए कि जो भी व्यक्ति शराब पीता है तो ये शरीर में कहाँ जाती है और शरीर से बाहर कैसे निकलती है। तो जब भी कोई ड्रिंक करता है तो वो अपने शरीर में जाती है, पेट के अंदर, स्टमक के अंदर जाती है और आगे उसका मेटाबॉलिज्म होता है। तो बहुत सारी जो चीज़ें हैं, हम जो भी कोई वस्तु चीज़ खाते हैं वो शरीर से बाहर भी निकलती है। तो इसका जो मेटाबॉलिज्म होता है और शरीर से बाहर निकलती है, तो ये बॉडी से यूरिन के थ्रू बाहर निकलती है और लंग्स के थ्रू बाहर निकलती है। इसका जो मेटाबॉलिज्म होता है अल्कोहल एसिटल्डिहाइड में कन्वर्ट होती है। एसिटाल्डिहाइड एक ऐसा केमिकल है जो शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक होता है, ज़्यादा खतरनाक होता है। अब बात करते हैं उन दवाइयों के बारे में जो नहीं खानी चाहिए। पहली दवाई है एस्पिरिन या non steroidal anti inflammatory medicine. Anti inflammatory medicine ऐसी मेडिसिन होती हैं जो शरीर में किसी भी प्रकार के दर्द को कम करती है। तो जो एन एस I D दवाइयाँ हैं जैसे कि पैरासीटामोल, एस्पिरिन या जो भी पेन किलर मेडिसिन होती है, उनको अल्कोहल कंज्यूम करने के बाद नहीं खाना चाहिए। क्यों नहीं खाना चाहिए उसका भी कारण आप समझिए, क्योंकि जो भी medicine अल्कोहल पीने के बाद खाई जाती है वो क्या करती है, पेट में जाके जो म्यूकस लेयर होती है, एक सुरक्षात्मक कवर होता है स्टमक के अंदर, उसको जाके ये डैमेज कर देती है। और जब वो डैमेज हो जाता है तो वहाँ पर अल्सर हो जाते हैं, ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाती है, खून निकलना स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो सारी समस्याएं हैं देखने को मिलती हैं, एक तो म्यूकोसा लेयर डैमेज हो जाएगी, अल्सर हो जाएंगे, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो जो पेशेंट है उसको सीने में जलन होने लगेगी, एसिडिटी होगी और वो खाना भी नहीं खा सकता है, खून की उल्टी भी हो सकती है। दूसरी दवाइयों के बारे में बात करते हैं। दूसरी दवाइयाँ जैसे कि मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल, सेफोडोक्साइम, ये दवाइयाँ एंटीबायोटिक दवाइयाँ होती हैं जो किसी भी पेशेंट को जब भी इन्फेक्शन होता है बैक्टीरिया की वजह से, तो उस दौरान ये दवाइयाँ दी जाती है। अब इन दवाइयों को क्यों नहीं देना चाहिए, देखिए, जो Alcohol है वो एसिटेल्डिहाइड के अंदर कन्वर्ट होता है और एसिटेल्डिहाइड बहुत ही ज़्यादा खतरनाक टॉक्सिक जो इंग्रेडिएंट है, सब्सटेंस है, तो ये शरीर में बहुत ही ज़्यादा जानलेवा होता है। अब देखिए इसकी वजह से क्या होता है, जो पेशेंट है अगर वो ये दवाइयाँ खाता है मेट्रोनिडाजोल, टिनिडाजोल, सेफपोडोक्साइम, तो उसकी वजह से पेशेंट को हेडेक होने लगता है, सिर दर्द होने लगेगा, उल्टी होने लगेगी उसको और पसीना पसीना हो जाएगा पेशेंट, एकदम से उसका जो ब्लड प्रेशर है वो भी कम हो जाएगा, सीने में दर्द होने लगेगा। ये जो सारी समस्या है देखने को मिलती है और पेशेंट को चक्कर भी आने लगते हैं। तो ये जो सारी समस्या है पेशेंट के साथ होने लगती है, बिजारे टाइप रिएक्शन बोल सकते हैं इसको या डाइसल्फिराम लाइक रिएक्शन बोल सकते हैं। तो इस सिचुएशन में पेशेंट की हालत इतनी ख़राब हो जाती है कि उसको हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है, हॉस्पिटल में एडमिट भी करना पड़ सकता है। कैसे, जैसे कि उसको वॉमिटिंग होने लगेगी, उसकी ब्लड प्रेशर कम हो जाएगी, उसका जो होश भी नहीं रहेगा, पल्पिटेशन होने लगेगा, पसीना पसीना हो जाएगा, सीने में दर्द होने लगेगा और पेट के अंदर अल्सर हो जाते हैं और क्या होगा, खून की उल्टी भी होने लग सकती है। तो ये जो समस्या है देखने को मिल सकती है। तो आगे से आपको ध्यान में रखना है और डॉक्टर को ये पता रहता है कि जो भी पेशेंट ड्रिंक करता है या ड्रिंकिंग कर ली है तो उसको कौन सी दवाइयाँ नहीं देनी है। तो उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कौन-कौन सी दवाइयाँ जो है ड्रिंकिंग करने के बाद या शराब पीने के बाद नहीं दी जाती है। और आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँगा ये वीडियो आप अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, फैमिली में शेयर कीजिए ताकि उन सभी को भी इसके बारे में पता चल सके। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ऐसी ही नई नई वीडियोज़ आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।